गैंग्स्टर से राजनेता बने मुखतार अंसारी को पिछले साल यानी 2023 में वाला नसी की एक अदालत ने कॉंग्रिस नीता अब देश राय की हत्याकान में अजीवन कारावाद की सजा सुनाई थी वो जेल में अपने दिन बिता रहा था कि अचानक उससे जुड़ी एक पड़ी घटना सामने आई है मुखतार अंसारी की बांदा जेल में देर रात हालत बहुत जादा बिगड़ गई जिसके बाद बांदा जेल से उसे जिला हॉस्पिटल मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया जहां हालत जादा बिगड़ने पर उसे आईसियो में वेंटिलेटर पर रखा गया है जेल वेभाग ने रात में ही मुक्तार के घरवालों को इसकी सूचना भिजवा दी है मुक्तार की स्थिती काफी नाजुक बताई जा रही है मुक्तार की सब्सक्राइब तो उसके बाद की सिपाही में आकर रिसीव कराया मेरे चचेरे भाई अव्जालन सारी तो कि मुक्तार कारी खायत की तवियत खराब है मतलब सूचना दिया गया तो जो जहां था वहीं से निकल दिया मैं लखनौ में था अपनी को लेकर आया था डाक्टर को दिखाने के लिए चार पाच वजे बोज में मुझे पता लगा कि यह हाल है तो सांसद अवजालन सारी मुझे कहा कि तुम वहां से नजदी को तुम जंदी जा सकते हो जाकर देखो हम लोगों को तो समझ में आ रहा है कि पता नहीं वो जिन्दा भी है कि नहीं है अब कैस्ती देशा जो जहां से जिसको सूचना मेरी वो चल दिया उनके बेटे उमर अ रहा है और सांसद अवजालन सारी भी रास्ते में पुछ देर में वो पहुच जाएंगी लेकिन अभी मेरे वकील साहिब को मिलने दिया गया है मुझे अभी मिलने की अजासत नहीं मिली है और यहां जो सुरच्छा में ड्यूटी में लगे हुए ऑफिसर लोग उन्होंने यह कहा कि आप जे लधी छक से जाकर लिखवा के लाइए तो आप दिम को देख सब्सक्राइब मेरे वकील साथ अंदर गये थे उन्होंने देखा उन्होंने कहा कि हां खोश और हवास में हैं वो लेकिन अभी उनकी कुछ मेडिकल रिपोर्टें आई नहीं आने के बाद किस इनका उचार सही डंग से किया जाएगा और हम तो यहीं चाहेंगे कि इनको कोई अच्छी जंगर भेज कर इनका इलाज कराया जाएगा समस्य क्या है इनको कि अभी कुछ पता नहीं पस पता लगा है कि वह चक्कर आया वो गिर गए थे उसके बाद जेल सुप्रेमेंसाद ने ततकाल तीन मजे रात में हां इनको एडमिट कराया तो सारे परिवार के लोगों को मालूम हुआ सब लोग तो डर गए थे पता नहीं अनसारी ने कोट में लिखत बयान के जरिये आरोप लगाया था कि उसको स्लो पॉजल यानि धीमा जहर दिया जा रहा है और उससे उसकी तवियत दिन प्रति दिन खराब होती जा रही है जेल प्रसार्शन ने सारोप का खंडन किया था वहीं अंसारी के वकिलों ने अन्होनी की आशर का व्यक्त की है कितने बज़े आपको सूचना मिली थी क्या बोला गया था यह तो पेरे चार बज़े के आश्पात करी हम लोग आई था फिलहाल अंसारी का इलाज जारी है कर दो में उलाज दो ने सारी के वकिलों फिलहाले है